गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Motivation By DIKSHA में। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं B.Ed 2nd Semester के CC4 के पेपर की। आपका ये जो पेपर रहेगा LanguageAcrosstheCurriculum यानी कि पाठ्यक्रम के परे भाषा, और आपका ये जो पेपर रहेगा 35 नंबर का। तो सबसे पहले आपको ये जो पेपर मिलता है तो उसमें नोट पढ़िए। आपका ये पेपर 2018 में जो हुआ था, किस तरीके से पेपर आए थे, आप इसे पैटर्न देख सकते हैं। तो नोट में दिया गया है कि प्रश्न पत्र में दो खंड दिए गए हैं, खंड आ और खंड बा। प्रश्न क्रमांक 1 अनिवार्य है। प्रश्न क्रमांक 2 से 7 में किन्हीं 4 प्रश्नों के उत्तर देने हैं जो कि 100 से 150 शब्दों में हो। और खंड वा में 10 अंक के 2 प्रश्न दिए गए हैं जिसमें से किसी एक का उत्तर आपको देना है। और इसकी जो शब्द सीमा दी गई है 400 से 500 तक की है। अब हम देखते हैं सबसे पहला खंड आ। तो खंड आ में दिए गए हैं कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में दीजिए। इसमें एक शब्द में उत्तर दिया गया है। पहला क्वेश्चन दिया गया है प्रस्तुतिकरण किसे कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है संदर्भ पुस्तक से आप क्या समझते हैं। थर्ड क्वेश्चन है स्कीम क्या है। और नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है कि पढ़ने की किन्हीं दो रणनीतियों के नाम लिखिए। और फिफ्थ क्वेश्चन है कि सार किसे कहते हैं। तो इसको आप वन वर्ड यानी कि एक शब्द में उत्तर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लघु उत्तरी यानी कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। इसमें से आपको कितने क्वेश्चन अटेंड करने हैं, दो में से दो, प्रश्न क्रमांक 2 है तो 7 में से किन्हीं 4 क्वेश्चन के आंसर आपको देने हैं। मतलब इसमें सा-, 7 क्वेश्चन दिए गए हैं और 4 क्वेश्चन के आंसर आपको बताना है। पहला क्वेश्चन दिया है कि पढ़ने की प्रक्रिया में पाठक पाठ्य के साथ संवाद करता है, कथन की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है शैक्षिक पठन के अंतर्गत समूह चर्चा का क्या महत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, अपने विषय से संबंधित किसी समस्या पर प्रश्नों का निर्माण आप किस प्रकार करेंगे, उदाहरण देते हुए समस्या से संबंधित प्रश्नों का निर्माण की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। अगला क्वेश्चन है आनंद के लिए पढ़ना एवं शैक्षिक उद्देश्यों के लिए पढ़ना में अंतर है, कथन की व्याख्या कीजिए। अगला क्वेश्चन है छठवां, विषय आधारित संदर्भ पुस्तकों से जुड़ने से क्या तात्पर्य है, संदर्भ पुस्तकों के महत्व के संदर्भ को समझाइए। नेक्स्ट सेवंथ क्वेश्चन है प्रस्तुतिकरण क्यों आवश्यक है, प्रभावी प्रस्तुतिकरण हेतु महत्वपूर्ण बिंदुओं को लिखिए। तो इनमें से किसी 4 क्वेश्चन के आंसर आपको देने हैं फ्रेंड्स। अब आप खंड जो है आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। इसमें 2 क्वेश्चन दिए हैं फ्रेंड्स, 2 में से किसी एक का आंसर आपको देना है जो कि 10 नंबर का है। क्वेश्चन नंबर 8वां दिया गया है कि नोट लेने की प्रक्रिया हमारे मांसपेशी श्रवण एवं दृश्य संस्मरण को कुख्यात करती है। कथन के आधार पर नोट्स की आवश्यकता को महत्व को बताते हुए इसकी विधियों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए।
नाइन क्वेश्चन दिया है, पढ़ना क्या है, शैक्षिक आलेखों के पढ़ने के विभिन्न चरणों पर प्रकाश डालते हुए स्कीमिंग व स्कैनिंग को संक्षिप्त में समझाइए। तो इन दोनों में जो भी क्वेश्चन का आंसर आपसे बहुत अच्छे से बन रहा है आप उसे लिख सकते हैं। तो ये हो गया फ्रेंड 2018 का जो पेपर कैसे आया था। अब हम देखते हैं ओपन बुक के अकॉर्डिंग पेपर जो दिए गए थे 2020 में। इसमें दिया गया है कि किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पांच प्रश्न के उत्तर करने हैं आपको, आठ क्वेश्चन दिए गए हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है कि संदर्भ पुस्तकों से छात्रों को जोड़ने से क्या लाभ है, समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड, प्रतिलेखन एवं श्रुत लेखन में अंतर लिखिए। अगला क्वेश्चन है नोट्स क्या है, नोट्स लेने की विभिन्न विधियों को समझाइए। नेक्स्ट है स्कैनिंग एवं स्कैनिंग में अंतर बताते हुए प्रमुख सोपानों का वर्णन कीजिए। अगला क्वेश्चन है पढ़ना क्या है, शैक्षिक आलेखों को पढ़ने की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुसंधान क्या है, इसकी विस्तृत वर्णन कीजिए। अगला क्वेश्चन है सेवन, प्रस्तुतिकरण के बाद होने वाली प्रश्न चर्चा का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन है सारांशीकरण से क्या अर्थ है, इसका वर्णन कीजिए। तो फ्रेंड्स ये तो हो गए जो CC-4 का जो जितना भी ओल्ड पेपर था मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यहीं एंड होती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये छोटी सी वीडियो नॉलेजेबल लगी होगी। यदि आपको हमारी वीडियो नॉलेजेबल लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों तक आप ये शेयर करिए। चैनल Motivation By DIKSHA पर लाइक करिए, कमेंट करिए एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा friends. Thanks for watching, like and subscribe this video. Thank you friends.